जेवर एयरपोर्ट के भूमि पूजन को लेकर सभी तैयारियाँ पूर्ण कर ली गई हैं। बस इंतजार है तो पीएमओ दफ्तर से प्रधानमंत्री के आगमन की तारीख मिलने का। अगर हम तैयारियों की बात करें तो हमारे दाहिनी तरफ आप देख सकते हैं कि यहां पर झाड़ियों को काटा जा रहा है ताकि हेलीपैड तैयार किया जा सके और ठीक मेरे सामने जो रोड है इसी के दूसरी तरफ पार्किंग स्थल तैयार किया गया है ताकि जो हजारों की संख्या में लोग इस कार्यक्रम में जुटेंगे उनके गाड़ियों को खड़ी करने की व्यवस्था की जाए। आप देख सकते हैं कि जो जेवर के विधायक हैं ठाकुर धीरेन्द्र सिंह, वो भी यहां पर निरीक्षण के लिए पहुंचे हुए हैं। हम उन्हीं से जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार किस तरीके की तैयारी की जा रही है और कब तक उम्मीद है जेवर एयरपोर्ट के भूमि पूजन की।
ये तकरीबन उम्मीद थी अगस्त के अंतिम सप्ताह में, लेकिन कुछ हालात ऐसे हुए कि अफगानिस्तान में अंतर्राष्ट्रीय संकट और फिर कल्याण सिंह जी की मृत्यु जिसकी वजह से यह भूमि पूजन संपन्न नहीं हो पाया। तो अब तैयारियाँ हम लोग यहाँ पूरी कर चुके थे, स्थल का चयन, हेलीपैड कहाँ बनेगा, पार्किंग स्थल कहाँ होगा, यह सारी तैयारियाँ पूरी की जा चुकी हैं। सिर्फ और सिर्फ इंतज़ार है कि कब हमारे देश के प्रधानमंत्री इस जेवर में उस प्रस्तावित इंटरनेशनल एयरपोर्ट की आधारशिला रखेंगे, जिसके लिए पिछले 25 साल से इंतज़ार हो रहा था। प्रदेश के मुख्यमंत्री निरंतर, चूंकि ये उनका ड्रीम प्रोजेक्ट है, इसकी समीक्षा करते हैं और उनका भी यही मानना है कि शीघ्रता से यह एयरपोर्ट का कार्य सुचारू प्रारंभ हो जाए।
अगर बात की जाए धीरेन्द्र जी, तो ये भी माना जा रहा है कि नवरात्रि में जो भूमि पूजन है उसका कार्यक्रम हो सकता है। इसको लेकर के क्या आपकी पीएमओ से बात हुई या फिर अभी जो प्रस्ताव है वो रुका हुआ है?
देखिए, हमारी बात उत्तर प्रदेश सरकार और जो एयरपोर्ट का कार्य देख रहे हैं उड्डयन सचिव, उनसे निरंतर होती रहती है। तो उनकी बातों से ऐसा लगता है कि शायद प्रधानमंत्री हमें शीघ्र ही समय दें और वो समय नवरात्रि भी हो सकता है। तो ये कयास लगाए जा रहे हैं, लेकिन तैयारियां सारी पूर्ण हैं। और हम ये भी जान लें कि ज्यूरिख वालों ने अपनी मशीनें डिप्यूट कर यहाँ सारा अपना प्लानिंग कर ली है कि कहाँ हमें पहली हवाई पट्टी बनानी है, और उनकी तरफ से भी पूरी तैयारियां हैं, उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से भी पूरी तैयारियां हैं। सिर्फ ज़रूरत है हमें पीएमओ की हरी झंडी का, उनका कार्यक्रम मिलते ही युद्ध स्तर पर यहाँ पूरी तैयारियों को पूर्ण कर एक ऐसा ऐतिहासिक कार्यक्रम किया जाएगा जिसे लोग वर्षों याद रखेंगे। और यहाँ के किसान भी बहुत उत्सुक हैं जिन्होंने विकास के लिए इस एयरपोर्ट के लिए अपनी ज़मीनें दी। वो इस धरती पर देश के प्रधानमंत्री का आगमन देखना चाहते हैं और उस योजना को देखना चाहते हैं जो इस उत्तर प्रदेश के असंख्य नौजवानों को रोजगार के अवसर देगी और इस प्रदेश के औद्योगिक विकास में एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करेगी।
विधायक जी, ये भी कहा जा रहा है कि जो यात्री हैं उनको न्यूयॉर्क जैसा फील देने के लिए भी यहाँ पर तैयारियाँ की जा रही हैं, कई पार्क डेवलप किए जा रहे हैं और भी कई तरीके के संसाधन तैयार किए जा रहे हैं ताकि जो पैसेंजर यहाँ पर आएँ, अगर फ्लाइट लेट होती है तो उन्हें किसी तरह की दिक्कत ना हो। ट्रांसपोर्टेशन को लेकर के विशेष तैयारी की गई है, तो किस तरीके से यहाँ पर तैयारी की जा रही है?
मेट्रो की फिजिबिलिटी रिपोर्ट को दोबारा बनाया जा रहा है, क्योंकि दिल्ली मेट्रो का मानना है कि हम शिवाजी स्टेडियम से सुपरफास्ट ऐसी मेट्रो दें जिससे कि 45 से 40 मिनट में जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर पहुँचा जा सके। पॉट टैक्सी का कार्य भी आरंभ है। जो लोग और शीघ्रता से बिना बाधा के एयरपोर्ट पहुँचना चाहें सड़क मार्ग के अलावा, तो पॉट टैक्सी से उन्हें पहुँचाया जाए। दूसरा, सड़क मार्ग से भी कई रास्ते प्रस्तावित किए जा रहे हैं जिससे इंटरनेशनल एयरपोर्ट सीधा गुड़गांवा से, फरीदाबाद से, पलवल से इसकी ऐसी कनेक्टिविटी हो जाए जो शीघ्रता से लोग यहाँ पहुँच सकें। क्योंकि इसका मकसद ही ये था, जिस तरीके से ट्रैफिक बढ़ा है दिल्ली एयरपोर्ट पर, तो वो ट्रैफिक यहाँ ना रहे और ट्रैफिक की वजह से जो फ्लाइट लेट हो जाती थी वो दिक्कतें लोगों के, यात्रियों के समक्ष यहाँ ना आए। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये कार्गो एयरपोर्ट भी होगा। बहुत से हमारी जो औद्योगिक इकाइयाँ हैं एनसीआर के आसपास, कार्गो एयरपोर्ट होने के बाद में उन्हें सुविधा होगी माल ढोने की, क्योंकि दिल्ली में नो एंट्री रहती है, इसलिए काफ़ी डिले हो जाता है उसमें। और फिर सबसे बड़ी बात जो यहाँ होने जा रही है वो है MRO, maintenance report repair hub, जो कि सिंगापुर में है और वहाँ हवाई जहाज़ रिपेयर होते हैं आसपास के मुल्कों के, तो उसकी भी योजना इसके साथ ही बनाई जा रही है। कुल मिलाकर यह एक ऐसा क्षेत्र हो जाएगा जो किसी भी मायने में न्यूयॉर्क या यूरोप के किसी एयरपोर्ट से कम नहीं होगा, और एशिया का तो ये सबसे बड़ा एयरपोर्ट होगा ही, उसके साथ साथ विश्व स्तरीय सारी सुविधाएं इस एयरपोर्ट में होंगी।
तो यानी कुल मिला के ये कहा जा सकता है कि विश्व स्तरीय सुविधाओं को ध्यान में रखते हुए नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट का निर्माण होगा और खास तौर से जो पैसेंजर हैं उनको बेहतर सुविधा दी जाए ताकि वो यहाँ पर ज्यादा से ज्यादा संख्या में यात्रा करने के लिए पहुंचे। अगर हम बात करें तो क्या दिल्ली से सस्ता यहां पर किराया भी किया जा सकता है? इसको लेकर के भी क्या तैयारी की जा रही है मुख्यमंत्री जी की तरफ से?
ये पूरा प्रयास है कि जो भी सुविधाएं यात्रियों को मिल सकें वो विश्व स्तरीय हों। उसमें ये भी देखा जा रहा है वायबिलिटी के यात्रियों पर अनावश्यक बोझ ना पड़े और यहाँ अट्रैक्ट हों अन्य यात्री भी आसपास के ज़िलों के, प्रदेशों के, इस वजह से कि वहाँ किराया भी कम है, आने जाने का खर्चा भी कम है और सुविधाएं भी ज़्यादा हैं। तो इन सारी बातों पर उत्तर प्रदेश सरकार का फोकस है।
आपसे एक बात और जानने की कोशिश करेंगे, क्योंकि हम उसी जगह पे मौजूद हैं जहां पर देश के प्रधानमंत्री अपने कर कमलों द्वारा भूमि पूजन करेंगे, तो कौन सा स्थान चिन्हित किया गया है जहां पर भूमि पूजन होगा?
देखिए, ये जो स्थान आप देख रहे हैं ये सारा उनके सभा स्थल के लिए और जहाँ पहली हवाई पट्टी बनेगी वो स्थान इधर है हमारा सड़क के सीधे हाथ को। जहाँ उनका हेलीपैड बनेगा उधर अगर आप देखेंगे पश्चिम की तरफ जो वृक्ष आपको नज़र आ रहे हैं वो उनके हेलीपैड के लिए स्थान चिन्हित किया गया था और सड़क के इस पार पश्चिम की तरफ तो वो सारा आपको जो है एरिया हमारा पार्किंग के लिए निश्चित किया गया। तो ये वो ऐतिहासिक क्षण का सभी लोगों को इंतज़ार है जिस दिन भूमि पूजन होगा और वह प्रोजेक्ट जो इस उत्तर प्रदेश की तकदीर बदलेगा, आसपास के उत्तर भारत के लिए एक ऐसी सौगात होगा जिसका बहुत दिनों से इस क्षेत्र को इंतज़ार था, वो शीघ्र ही पूरा होने जा रहा है।
तो यानी कुल मिला के ये कह सकते हैं कि बस कुछ ही दिन बाकी हैं उस ऐतिहासिक पल को जब देश के प्रधानमंत्री यहां पर अपने कर कमलों द्वारा जेवर एयरपोर्ट के लिए भूमि पूजन करेंगे और उसके बाद दुनिया का चौथा सबसे बड़ा हवाई अड्डा बनकर तैयार होगा। तो यानी कुल मिला के यह कहा जा सकता है कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश ही नहीं बल्कि पूरे उत्तर प्रदेश का जो विकास का पहिया है वो काफी तेजी से दौड़ने लगेगा इस जेवर एयर JewarAirport के बनते ही। तो यानी कुल मिला के अब इंतजार है तो प्रधानमंत्री जी के उस कार्यक्रम का जब भूमि पूजन होकर के यहां पर हवाई पट्टी का निर्माण शुरू होगा। ग्रेटर नोएडा से वीडियो जर्नलिस्ट वीरपाल के साथ बलराम पांडे, ABP Ganga.
ABP News आपको रखे आगे।